दोस्तों, दुनिया मज़ेदार तथ्यों से भरी पड़ी है और 20 Factz आपके लिए लेकर आ चुका है एक नए विषय पर वीडियो। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। यह वीडियो में ऐसा कुछ भी नहीं कहा जा रहा है कि आप लोग शराब पीजिए, बस यह बताने के लिए है कि कोई क्यों शराब पीता है।
दोस्तों, भारत में 11 प्रतिशत लोग शराब पीते हैं, जो कि बहुत ख़राब बात है। लेकिन अच्छी बात यह है कि 89 प्रतिशत लोग शराब नहीं पीते।
आपने देखा होगा आस पड़ोस में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कुछ ज़्यादा ही शराब पीते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो शराब का नाम सुनते ही सारा काम धाम छोड़कर पीने में जुट जाते हैं। आपने देखा होगा कुछ ऐसे होते हैं जो पैक दर पैक पीने के बाद भी अपना होश नहीं गंवाते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो शराब का सेवन करते ही आनंद लोक में पहुंच जाते हैं। हर एक घूंट उनकी खुशी को बढ़ाने लगती है। क्या आपने कभी सोचा है इन लोगों का व्यवहार ऐसा क्यों होता है? अब पहली बार ये बात सामने आई है कि ऐसे लोगों में एक खास तरह की समानता होती है। इस बारे में शोध करने वाले वैज्ञानिकों ने पहली बार माना है कि कुछ लोगों में एक खास तरह का जीन मौजूद होता है, जिसके चलते वह काफ़ी ज़्यादा पीते हैं। लंदन के किंग्स कॉलेज के विशेषज्ञों ने पाया है कि जिन सजीवों में यह जीन नहीं होता है, उनमें शराब पीने की इच्छा कम होती है। यह संभव है कि शराब की लत का जीन से संबंध हो, लेकिन आप यह नहीं कह सकते हैं कि अगर आप में ये जीन है तो आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, और अगर ये जीन मौजूद है तो आप पी सकते हैं। मुझे जहाँ तक लगता है यह बात सही है। कोई व्यक्ति कितनी शराब पी सकता है, इसका लेना देना उसके जीन से भी होता है। डॉक्टर लियम डोनाल्ड्स बताते हैं, हो सकता है कि आपको लीवर कैंसर या लीवर सिरोसिस होने का खतरा किसी दूसरे के मुकाबले दस गुना ज़्यादा हो, फिर चाहे आप दोनों ने एक ही मात्रा में शराब पी हो। शराब से बहुत सारी बीमारियां होती हैं और सबसे ज़्यादा लीवर का खतरा रहता है।
तो यार आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और लाइक किए बिना कोई नहीं जाएगा। बहरहाल शायद आपको पता लग गया हो जो मैंने बताने का प्रयास किया कि इंसान शराब किस लिए पीता है। तो यार आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही बहुत सारे तथ्यों के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।